शकुनी भी दुर्योधन को यही बोलता होगा, लगे रहो भांजे, इस बार तो पा के छोड़ेंगे, डर के आगे जीत है। मोटिवेशन का ऊंचे से ऊंचा ग्रंथ आज तक कौन सा हुआ है? श्रीमद् भगवद गीता। देख रहे हो वहां क्या हो रहा है? अर्जुन के सामने एक स्थिति है और वो भीतर से कमजोर अनुभव कर रहा है, उसे कोई उत्साह नहीं आ रहा, वो कम, वो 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 निरुपाय हो रहा है, वो अशक्त हो रहा है, वो कह रहा है मेरी टांग कांप रही है, मेरा सर घूम रहा है, मैं नहीं लड़ूंगा, मुझे चाहिए ही नहीं जीत वगैरह। तब कृष्ण उसको समझाते हैं, ये असली मोटिवेशन है। कृष्ण उसको ये थोड़ी बोलते हैं चल जल्दी लड़ लड़ जब तक कि तू जीत न जाए। इस तरह का कोई श्लोक है क्या गीता में? कृष्ण अर्जुन को क्या याद दिलाते हैं? कृष्ण अर्जुन को धर्म याद दिलाते हैं। तो जब लक्ष्य सही होता है और लक्ष्य के सही होने पर भी तुम लक्ष्य को भूलने लगते हो, होता है एक दो बार ऐसा, तब तुम्हें मोटिवेशन की नहीं, क्लैरिटी की, स्पष्टता की, ज्ञान की ज़रूरत होती है। गीता तुम्हें क्या देती है? ज्ञान देती है ना, उत्साह थोड़ी बढ़ाती है कि वीर तुम बढ़े चलो, रुकना नहीं। किसी का उत्साहवर्धन करना और किसी का ज्ञानवर्धन करना। अर्जुन का एक बार भी उत्साहवर्धन नहीं करते कृष्ण, हाँ लगातार उसका ज्ञानवर्धन करते हैं। ये होता है असली मोटिवेशन। अगर उसमें स्पष्टता आ गई तो अब वो खुद ही लड़ेगा और जीत के दिखाएगा, पूरी ताकत से लड़ेगा, डट के लड़ेगा, पीछे नहीं हटेगा, क्योंकि उसको क्या मिल गया है? उत्साह नहीं, ज्ञान, स्पष्टता, क्लैरिटी। अब वो लड़ेगा। तो ये असली मोटिवेशन होता है। ये थोड़े ही कि शकुनी जैसा मोटिवेशन हो। शकुनी भी बहुत बड़ा मोटिवेटर था। आजकल के ज़्यादातर मोटिवेशनल स्पीकर शकुनी जैसे ही हैं कि दुर्योधन से पूछा भी नहीं जा रहा है कि दुर्योधन तू ये सब जो करना चाहता है, पाना चाहता है, क्यों पाना चाहता है। शकुनी भी दुर्योधन को यही बोलता होगा, लगे रहो भांजे, इस बार तो पा के छोड़ेंगे, डर के आगे जीत है, तुम भी जीत सकते हो, you to can win. Krishna ऐसी कोई बात नहीं बोलते। हाँ, शकुनी जरूर बोलता रहा होगा। इसीलिए शकुनी ने जो बोला उसका कोई नामो निशान नहीं बचा है। कोई शकुनी गीता भी है क्या? कहीं पढ़ते हो कि ये अद्वितीय ग्रंथ महात्मा शकुनी द्वारा भक्त दुर्योधन को दी गई अभिप्रेरणा से अभिभूत श्लोकों का दैवीय संग्रह है? ऐसी कोई गीता पढ़ी है? शकुनी गीता? अगर शकुनी गीता होती तो उसमें तुम्हें वही सब मिलता है जो तुमने यहाँ लिख के भेजा है, नेवर गिव अप, हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये सब शकुनी गीता के श्लोक हैं। कृष्ण की गीता दूसरी है, मोटिवेट कृष्ण भी कर रहे हैं, पर वो हायर मोटिवेशन है, वो उच्चतर अभिप्रेरणा है।